आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
नमस्कार दोस्तों, Doubtnut में आपका स्वागत है। आज का हमारा क्वेश्चन है, examine the continuity of the function f x at x is equal to zero. F of x is equal to tan two x upon three x when x is not equals to zero and three by three by two when x is equals to zero. तो हमें f x की continuity चेक करनी है at x is equal to zero. कोई भी फंक्शन कंटिन्यूस तभी होता है जब f of x equals to zero is equal to left hand limit tends to zero minus of fx and is equal to right hand limit x tends to zero plus fx। अगर ये तीनों वैल्यूज इक्वल हैं तभी हमारा जो फंक्शन f(x है वो कंटिन्यूस होगा at x equal to zero पर। ठीक है, तो सबसे पहले तो हम चेक कर लेते हैं f of x equal to zero क्या है वैल्यू। X की वैल्यू अगर हम जीरो पुट करेंगे तो हमारे पास क्या वैल्यू आ रही है, थ्री बाई टू आ रही है at x equal to zero, तो हमारा यहाँ पे वैल्यू आ जाएगी थ्री बाई टू। तो इसका मतलब लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट दोनों की वैल्यू जो है वो थ्री बाई टू आनी चाहिए अगर फंक्शन हमारा कंटिन्यूस हुआ तो। ठीक है, लेफ्ट हैंड लिमिट चेक करते हैं। लेफ्ट हैंड लिमिट में हमारे पास क्या है, limit x tends to zero minus f x, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं limit x tends to zero minus h। अब यहाँ पे जीरो जो है वो slightly less than, sorry x जो है वो स्लाइटली लेस देन जीरो है, x tends to zero minus h, ये टर्म जो है जीरो से स्लाइटली जो है वो छोटी है। F ऑफ एफ एक्स ये हो जाएगा लिमिट, इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं limit h tends to zero f of zero minus h. ठीक है, इस वैल्यू को यहाँ पे पुट करेंगे तो x जो है वो जीरो से स्लाइटली छोटी है, स्लाइटली लेस है, तो ये वाली value not equal to zero वाली वैल्यू वैलिड रहेगी, यानी कि tan two x upon three x, इसको मैं ऐसे लिख देंगे, ये वाला फंक्शन आ जाएगा, तो ये आ जाएगा limit h tends to zero tan, यहाँ पे माइनस टू एच अपॉन यहाँ पे आ जाएगा माइनस थ्री एच। अब टेन माइनस टू एच जो है वो माइनस टेन टू एच हो जाएगा, मतलब माइनस जो है इसका बाहर आ जाएगा, तो माइनस से माइनस जो है वो कैंसिल आउट हो जाएगा, तो हमारे पास लिमिट बचेगी limit h tends to zero tan two h upon three h. ठीक है, अब इस थ्री को मैं लिमिट के बाहर ले लेता हूँ, लिमिट से, या फिर मैं कहता हूँ लिमिट, या फिर ये कहें लिमिट से अलग लिख देता हूँ, इसे मैं ऐसे लिख देता हूँ। ठीक है, और यहाँ पे टू को मल्टीप्लाई कर देता हूँ नीचे, और न्यूमरेटर को भी यहाँ पे मैं टू से मल्टीप्लाई कर देता हूँ।
तो यहाँ पे अगर आप देखो तो क्लियरली हमें दिख रहा है यहाँ पे tan two h upon two h, तो इसकी आइडेंटिटी भी हमें पता है, tan two h upon two h, इसकी वैल्यू जो होती है वो वन होती है। तो हमारे पास यहाँ पे वैल्यू जो बची है वो बची है टू बाई थ्री। इसका आंसर जो आएगा वो आएगा हमारे पास टू बाई थ्री। तो लेफ्ट हैंड लिमिट हमारे पास टू बाई थ्री आ रही है, f of x equal to zero, three by two आ रहा है। इट मीन्स ये दोनों वैल्यूज जो है ये इक्वल नहीं है। लिख सकते हैं, हम ऐसे लिख सकते हैं f of x equals to zero is not equal to the left hand limit. तो this implies that f x is not continuous, या फिर लिख सकते हैं f x is discontinuous, discontinuous at x is equal to zero. F x जो है हमारा कंटिन्यूस नहीं है, या फिर हम ये कह सकते हैं जो है एफ एक्स जो है वो डिसकंटिन्यूस है। यहीं पे ये कंडीशन अगर इक्वल नहीं आ रही तो यहीं पे हम रोक देंगे अपने सॉल्यूशन को और कह देंगे एफ एक्स जो है वो कंटिन्यूस नहीं है। राइट हैंड लिमिट चेक करने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये कंडीशन यहीं सेटिस्फाई नहीं हो रही। अगर कंटिन्यूस ये होता तो हम राइट हैंड लिमिट को चेक करते, तब चेक करते इक्वल है या नहीं है, तब हम उसके, उसके बेसिस पर हम कंटिन्यूटी को प्रूव करते। तो यहीं पर ही ये चीज स्टॉप हो गई, तो हमारा यहीं पे आंसर आ जाएगा एफ एक्स इज डिसकंटिन्यूस। तो आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। Thanks for watching this video.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।